जनतदल United अब देखिए जो चुनाव होने वाले हैं यूपी में उसको लेकर के कमर कस रखा है। यूपी में अब तैयारियां चल रही हैं चुनाव को लेकर के हमारे साथ यूपी के प्रदेश अध्याक्ष अनुप सिंग जी हैं। अनुप जी यूपी में किस तरह की तैयारी हो रही है आप लोग हम 200 सीटों पर तैयारी कर रहे हैं और बीजेपी से कुछ बात वैसी बनी है और किसान की समस्या यह सब लेके जाएंगे अहम मुद्दा कौन सा होगा एहम मुद्दा तो ब्याहर माडल मुद्दा हमारे क्या ब्याहर में जो काम हुई आहा है उस हिसाब से यूपी में काम नहीं हो रहा है इस तरह से यूपी में काम नहीं चाहते हैं आप लोग किसे मुलाकात हुई अभी तो आथ तो अभी किसी से नहीं है किसी तागी सरकेदर गयता है पतालागा वो भी इदर है कुसवा जी से मिलने आया राश्टी अद्द्दक जी का साड़े तीन बजे हमें टाइम मिला आए देखिए अनुप सिंग जी हैं जडियू के वहाँ कह सकते यूपी के प्रदेश सद्ध्यक्षे और यूपी में इस वार तैयारी कर रहा है जनता दल यूनाइटेड इस वार जो चुनाओ होगी यूपी में उसको लेकर के पूरे 200 सीटों पे चुनाओ लड़ना है ये बात यूपी के प्रदेश सद्ध्यक्ष अनुप सिंग ने कहा और साफ तोर पे देखिए जो तैयारियां चल रहे थी और कहा जा रहा था कि यूपी में जो पूरी तरह से बिहार का जो मॉडल है उस पर इस बार उन नीतियों के साथ चुनाओ लड़ना है और देखिए इस वक् लगता है जब इन लोगों की मुलाकात जडियों के प्रदेश कार्याला में होगी तो तमाम ऐसी बातों पर चर्चा होनी है या कि यूपी में चुकि केसी त्यागी ने पहले ही कह दिया है कि यूपी में जो तैयारियां है वो उसको ले करके हम पूरी तरह से तैयार है लिए जन्तरण उनियाटेट के संसदीय बोट के अध्यक्ष उपेंद्र कुश्वास से मुलाकात करने के लिए लगातार जो कारे करता है वो पहुंच रहे हैं और यूपी से आए जो तमाम लोग हैं जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो पहुंचे हैं और आज बात होगी सब्सक्राइब के साथ हमस्कार